मैट्रिक इंटर छात्रों के लिए काफ़ी बड़ी खबर आज की इस वीडियो में जानेंगे कि मैट्रिक का रिजल्ट कब आएगा, कंपार्टमेंटल के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से लिए जाएंगे, Scrutiny Challenge के लिए आवेदन कब से लिए जाएंगे, कितना राशि देना होगा, तो इन तमाम बातों की जानकारी इस वीडियो में आप पाएंगे। तो चलिए पहले हम जान लेते हैं कंपार्टमेंटल और Scrutiny के लिए ऑनलाइन आवेदन से संबंधित न्यूज़ को, और इस न्यूज़ को भी हम जानेंगे। मैट्रिक वाले छात्र के लिए भी हम बताएंगे कि उनका रिजल्ट कब आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यूज़ के अनुसार Bihar Board Scrutiny और कंपार्टमेंटल के लिए आवेदन 14 अप्रैल के बाद। चलिए इस न्यूज़ को हम विस्तार पूर्वक जानते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि संवाददाता पटना, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने काफ़ी कम समय में इंटर का रिजल्ट जारी कर इतिहास रच दिया है। जो भी छात्र अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है, Scrutiny के लिए आवेदन 14 अप्रैल के बाद से कर सकते हैं। इंटरमीडिएट के परीक्षा में फेल हुए छात्रों के लिए कंपार्टमेंटल एग्जाम मई में आयोजित की जाएगी। छूटे हुए छात्रों के लिए स्पेशल एग्जाम, यहाँ पर देख सकते हैं कि Scrutiny के लिए आवेदन, जिसको हम चैलेंज बोलते हैं, 14 अप्रैल के बाद से कर सकते हैं। इंटरमीडिएट के परीक्षा में फेल हुए छात्रों के लिए, जो भी छात्र फेल हो चुके हैं, तो कंपार्टमेंटल एग्जाम मई में आयोजित की जाएगी। और छूटे हुए छात्रों के लिए स्पेशल एग्ज़ाम और कंपार्टमेंटल एग्ज़ाम दोनों साथ ही आयोजित की जाएगी। तो स्पेशल कम कंपार्टमेंटल एग्ज़ाम कहा जाता है, इनके लिए अप्रैल में ही आवेदन लिए जाएंगे और एग्ज़ाम जो है आपको मई में आयोजित किए जाएंगे और मई में ही 15 से 20 दिन के बाद रिजल्ट आ जाता है, जैसे पिछले वर्ष हुआ था, तो उसी प्रकार से इस बार भी होगा। तो यहाँ पर आपने जान लिया है। चलिए अब जो भी मैट्रिक के स्टूडेंट हैं वो जान लीजिए कि उनका रिजल्ट कब आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रभात खबर में जो न्यूज़ छपी है, इसके अनुसार यहाँ पर देख सकते हैं कि पहले 31 मार्च तक, हालांकि अब तक मैट्रिक कॉपियों का मूल्यांकन कार्य पूरा नहीं हुआ है। मूल्यांकन कार्य 31 मार्च तक स्थगित कर दिया गया है। इससे पहले मैट्रिक कॉपियों का मूल्यांकन कार्य 22 मार्च तक समाप्त कर लेना था, लेकिन 22 अप्रैल को लॉकडाउन होने की वजह से मूल्यांकन की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। स्थिति को देखते हुए मूल्यांकन कार्य भी बोर्ड ने 31 मार्च तक रोक दिया था। इस कारण पूरी तरह से कॉपियों का मूल्यांकन कार्य नहीं हुआ है, जबकि कॉपियों का मूल्यांकन कार्य अंतिम चरण में है। तो यानी कॉपियों का जो मूल्यांकन कार्य है कार्य है अंतिम चरण में है। 22 अप्रैल को जनता कर्फ्यू था, इसलिए मूल्यांकन कार्य नहीं हुआ था। अगर कर्फ्यू नहीं होता तो मैट्रिक का रिजल्ट भी एक से दो दिन में आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपने जान लिया है कि अभी जो है पुनः चौदह अप्रैल तक बढ़ा दिया गया है लॉकडाउन को। इकतीस मार्च पहले था, अब चौदह अप्रैल कर दिया गया है। तो इसलिए मैट्रिक के जो रिजल्ट है वो चौदह अप्रैल के बाद ही आ सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि मैट्रिक रिजल्ट के लिए स्टूडेंट को अभी करना पड़ेगा इंतज़ार। तो ये भी न्यूज़ में है कि मैट्रिक स्टूडेंट को इंतज़ार अभी करना पड़ेगा। और यहाँ पर जिला टॉपर्स की हम बात कर लेते हैं तो साइंस के पांच जिला टॉपर को आप जान सकते हैं, यहाँ पर नाम दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर कॉमर्स के जिला टॉपर्स का नाम जान सकते हैं, यहाँ पर आर्ट्स के जिला टॉपर्स का नाम जान सकते हैं। वीडियो को पॉज कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे। हालांकि मैट्रिक का रिजल्ट जो है कभी भी अचानक आ सकता है, तो इन बातों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बिहार बोर्ड में अचानक फैसले लिए जाते हैं। तो इसलिए ये इस भ्रम में नहीं रहे कि चौदह अप्रैल के बाद ही रिजल्ट जारी होंगे, कभी भी रिजल्ट जारी हो सकते हैं। तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से जानकारी हेतु कम से कम इस वीडियो को दस ग्रुप में ज़रूर फैलाइए, ताकि हम भी आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।